खापा पुलिस स्टेशन अंतर्गत शिवधाम घाट से रेत का अवैध उत्खनन करने का मामला सामने आया। इस मामले में रेत का अवैध परिवहन करते हुए दो ट्रक सहित तीन पकड़े जाने की बात पुलिस विभाग द्वारा बताई जा रही है। देर रात हुई इस कार्रवाई से रेती का अवैध उत्खनन करने वालों में हड़कंप मच गया है, जबकि पुलिस ने तीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। Nagpur में अवैध रेत उत्खनन के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे। Nagpur जिला प्रशासन द्वारा खापा क्षेत्र से कुछ रेत घाटों के स्टॉक को 31 दिसंबर तक रेत बिक्री करने की इजाजत दी गई है। रोजाना दर्जनों ट्रक खापा से होकर रेत का परिवहन कर रहे हैं, लेकिन ट्रैक्टर पर हुई कार्रवाई से भड़के लोगों की वजह से इन ट्रकों ने भी धुलाई बंद कर दी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार शनिवार रात करीब आठ बजे के दौरान कुछ लोग कन्हान नदी के शिवधाम घाट से रेत का अवैध उत्खनन कर रहे थे। कार्रवाई को भांप कुछ ट्रैक्टर चालक अंधेरे का फायदा उठाकर वाहन सहित भाग निकले, लेकिन तीन ट्रैक्टर चालक पकड़े गए। पुलिस ने कुल बारह लाख सात हजार पांच सौ रुपए का माल जब्त किया। खापा पुलिस ने चालक अनिल भारत मसराम साले घाट, सुनील मेशराम बंड और अमर शंकर राउत दोनों खापा निवासियों के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें हिरासत में लिया है। थानेदार अजय मानकर के मार्गदर्शन में एएसआई विजय बारई व सहकर्मी शुभम आदमने जांच कर रहे हैं। रविवार तड़के तीन बजे के करीब खापा पुलिस की टीम गश्त पर थी। जवाहर टी पॉइंट के पास एक ट्रक को रोककर उसकी तलाशी लेने पर उसके पास रॉयल्टी पास नहीं मिला। पुलिस ने ट्रक को जब्त कर चालक राजकुमार सुरेश राउत कुरहा अमरावती निवासी को हिरासत में लेकर ट्रक सहित पच्चीस लाख बीस हजार रुपए का माल जब्त किया। पुलिस की इस कार्रवाई से अवैध रेत उत्खनन करने वालों में डर का माहौल है, जबकि कुछ लोग भूमिगत होने की जानकारी सूत्रों द्वारा प्राप्त हुई है।